चलो एक काम करते हैं, उसको जला देते हैं। नहीं, उसको जलाते नहीं हैं, वो बेहद खूबसूरत दिखती हैं, उसको पानी में डुबो देते हैं। ये बात किसी और ने नहीं, Hollywood superstar Pirates of the Caribbean fame Johnny Depp ने कही है। जॉनी डेप और उनकी पूर्व पत्नी एम्बर हर्ड का केस इन दिनों हर तरफ चर्चा में है। अट्ठावन वर्षीय जॉनी डेप और पैंतीस वर्षीय एक्ट्रेस एम्बर हर्ड का पचास मिलियन डॉलर का मुकदमा अमेरिका कोर्ट में चल रहा है। असल में जॉनी डेप ने अपनी एक्स वाइफ एम्बर हर्ड के खिलाफ पचास मिलियन डॉलर का मानहानि का केस किया है। इसी केस में इक्कीस अप्रैल को जॉनी डेप से कोर्ट में एम्बर हर्ड के वकील ने कुछ सवाल किए, जिसमें कई चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं। कोर्ट में जॉनी डेप के एक्टर पॉल बेटनी के भेजे गए एम्बर हर्ड के बारे में अपमानजनक मैसेज पढ़े गए, जिनको सुनकर हर कोई हैरान रह गया। जॉनी डेप ने मैसेज किया, उसमें लिखा था, चलो एक काम करते हैं, एम्बर को जला देते हैं। इसका जवाब देते हुए पॉल बेटनी ने लिखा, नहीं, एम्बर को नहीं जलाना चाहिए क्योंकि वह बेहद खूबसूरत दिखती हैं, हम उसे पानी में डुबोकर देख सकते हैं, क्या सोचते हो? आगे पॉल बेटनी ने लिखा, क्या तुम्हारे पास स्विमिंग पूल है? पॉल बेटनी के इस मैसेज के बाद जॉन डेप ने कहा, हाँ, चलो उसे जलाने से पहले डुबो देते हैं। जब मुझे लगेगा कि वह मर गई है तो मैं उसकी जली हुई बॉडी से सेक्स करूंगा। कोर्ट में इन सब बातों को सुनने के बाद एम्बर हर्ड के वकील ने जॉनी से पूछा, क्या आप उस महिला के बारे में ऐसा कुछ लिख सकते हैं जो बाद में आपकी पत्नी बन गई? जवाब में जॉनी ने कहा, हाँ, मैं ऐसा लिख सकता हूँ। एम्बर हर्ड ने कोर्ट में सुनवाई के दौरान दावा किया कि जॉनी डेप ने उनके साथ मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से टॉर्चर किया है। एम्बर ने दावा किया कि जॉनी डेप ने एक बार शराब की बोतल उनके प्राइवेट पार्ट में घुसाने की कोशिश की थी। एम्बर हर्ड के इस खुलासे के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।